ज्योति एक गरीब लड़की थी। वो अपने पिता के साथ एक छोटे से घर में रहा करती थी। ज्योति के पिता अक्सर बीमार रहते थे। घर की आर्थिक हालत इतनी अच्छी नहीं थी कि ज्योति अपने पिता का एक अच्छे अस्पताल में इलाज करवा पाए। ऐसे ही एक रात ज्योति और उसके पिता दोनों सो रहे थे। तभी अचानक से ज्योति के पिता की तबीयत खराब हो जाती है। वह बहुत जोर जोर से खांस रहे थे। उनको बार बार उल्टी आ रही थी। ज्योति अपने पिता की तबीयत देखकर बहुत परेशान हो जाती है। वह उठकर गांव के एक वैद्य को बुलाकर अपने घर ले आती है। वैद्य ज्योति के पिता की जांच करने के बाद उससे कहते हैं,
देखो ज्योति, मैं तुमसे बस एक ही चीज कहूंगा कि तुम अपने पिता को शहर के किसी अच्छे हॉस्पिटल में ले जाओ। क्या पता वहां तुम्हारे पिता ठीक हो जाएं। और मैं तो एक छोटा सा वैद्य हूं, छोटे मोटे रोग का इलाज करता हूं।
काका, आपकी बात तो ठीक है, लेकिन इतने पैसे भी तो नहीं है मेरे पास कि मैं पिता को शहर ले जाऊं, और कोई भी हमें उधार देने को तैयार नहीं है काका।
बेटा, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? इसमें जो करना है वो तुम्हें ही करना है।
वह ज्योति के पिता की बीमारी की रोकथाम करके वहां से चले जाते हैं। ज्योति अपने पिता को दवा देकर सुला देती है और खुद रात भर टेंशन में बैठी रहती है। हे भगवान, अब मेरे पिताजी की जिंदगी की बागडोर आपके हाथ में ही है। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं और कैसे अपने पिताजी का इलाज करवाऊं। अब आप ही मुझे कोई रास्ता दिखाओ। मैं अपने आप को बहुत लाचार महसूस कर रही हूँ। मेरे सामने मेरे पिताजी बीमारी से तड़पते रहते हैं और मैं उनके लिए कुछ भी नहीं कर पा रही। आप ही कुछ रास्ता निकालो भगवान, आप ही कुछ कृपा करो हमारे ऊपर। ज्योति को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि वह कैसे अपने पिता का इलाज करवा पाएगी। वह जगह जगह जाकर अपने पिता के इलाज के लिए कर्ज मांगना शुरू कर देती है और हर कोई उसकी आर्थिक स्थिति को देखते हुए उसे कर्ज देने से मना कर देता है। ज्योति हताश और परेशान सी हो जाती है। उदास मन से अपने घर वापस आ जाती है और अपने पिता से सारी बातें कहते हुए बोलती है, पिताजी, मुझे माफ करना कि मैं आपको एक अच्छा जीवन नहीं दे पा रही हूँ। बचपन से आपने हमें पाला पोसा, बड़ा किया और आज जब मेरा वक्त है कि मैं आपका अच्छे से ध्यान रख पाऊँ तो मैं अपने आप को बहुत लाचार महसूस कर रही हूँ पिताजी।
इसमें तेरी कोई गलती नहीं बेटा, सारा कसूर तो हमारी गरीबी का है। अगर हम भी अमीर होते तो हमारे पास किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं होती। तू आराम से मेरा इलाज करवा पाती, लेकिन भगवान ने हमें गरीब बनाया है, तो इसमें हम कर क्या सकते हैं।
हम गरीबों को तो ऐसे ही तड़प तड़प कर मरना होता।
नहीं पिताजी, आप इस तरह से मत बोलिए। मैं कैसे भी आपको ठीक करूंगी, चाहे इसके लिए मुझे कुछ भी क्यों ना करना पड़े। ऐसे ही एक दिन ज्योति जंगल से लकड़ियां लेकर घर वापस आ रही होती है। तभी रास्ते में एक बाबा वहां से जा रहे होते हैं। अचानक से बाबा के पैर में एक कांटा चुभ जाता है और उनके पैर से खून निकलने लगता है कि तभी ज्योति लकड़ियां फेंक कर बाबा के पास जाती है और उनके पैर से कांटा निकाल कर अपना दुपट्टा फाड़कर उनके पैर में वह कपड़ा बांध देती है ताकि खून बहना बंद हो जाए। तभी वे बाबा ज्योति से कहते हैं,
तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बेटा, इस कांटे ने तो मानो हमारी जान ही ले ली थी।
अब आप ठीक तो हैं ना बाबा?
हाँ बेटा, मैं तो ठीक हूँ। वैसे तुम कुछ परेशान लग रही हो। अगर कोई परेशानी है तो मुझे बेझिझक बता सकती हो।
बाबा, मैं बहुत परेशान हूँ क्योंकि मेरे पिता बहुत ज़्यादा बीमार हैं और उनका इलाज करवाने के लिए मेरे पास पैसे नहीं हैं। मैं उनको शहर लेकर जाऊं, अच्छा इलाज करवाऊं, इसके लिए मेरे पास पैसों की बहुत कमी है। इस गांव के सारे डॉक्टर, सारे वैद्य ने मना कर दिया कि मेरे पिता ठीक नहीं हो सकते। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा बाबा, मैं क्या करूं, कैसे अपने पिता को ठीक करूं?
मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, लेकिन मैं जो तुम्हें बताऊंगा क्या तुम वो कर सकती हो?
बाबा, मैं सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ अपने पिता के लिए।
एक गांव है सीतापुर नाम का। गांव में एक जंगल है। उस जंगल में एक जादुई चुकंदर का फल है बेटा। वहां से तुम एक फल ले आना। वो फल तुम अपने पिता को खिला देना। उस फल से तुम्हारे पिता की तबीयत में बहुत सुधार होगा और तुम्हें रोज एक हफ्ते तक अपने पिता को वो जादुई चुकंदर का फल खिलाना होगा, जिससे तुम्हारे पिता एक हफ्ते के अंदर ही ठीक हो जाएंगे। और हाँ, वो एक जादुई चुकंदर का फल है। वो पेड़ यूं ही किसी को अपना फल नहीं देता। अब ये तुम्हारे ऊपर है कि तुम उस पेड़ से फल कैसे लेकर आओगी।
ज्योति बाबा का शुक्रिया अदा करती है और घर आकर अपने पिता को इस बारे में बताती है। सारी बातें सुनने के बाद ज्योति के पिता कहते हैं,
देख बेटा, मुझे नहीं पता कि मेरा जीवन अब कितने दिनों का है। मैं अपने जीते जी तुम्हें कुछ भी होता हुआ नहीं देख सकता। मुझे नहीं पता कि तुझे किस बाबा ने क्या कहा है, लेकिन तेरी जिंदगी के साथ कोई खिलवाड़ नहीं कर सकता मैं। तुझे कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अगर मुझे ठीक होना होगा तो मैं अपने आप ठीक हो जाऊंगा। तुझे मैं किसी भी मुसीबत में नहीं देख सकता।
ज्योति, मैं तुझे कह दिया ना कि तुझे कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर मुझे मरना ही होगा तो मैं मर जाऊंगा, लेकिन मैं नहीं चाहता कि तुझे कुछ हो।
पिताजी, मुझे कुछ नहीं होगा। क्या पता वे बाबा भगवान का रूप हों और जाने अनजाने में भगवान मुझे आपका इलाज बताकर गए हों। मुझे एक बार जाने दीजिए।
लगता है कि तू मेरी बात नहीं मानेगी। अब बच्चे बड़े हो गए, हम बूढ़े माँ बाप की बात क्यों मानेंगे? तुझे जो ठीक लगता है बेटा तू वही कर। बस एक बात याद रखना, अगर तुझे कुछ हो गया ना तो मैं जीते जी मर जाऊंगा।
मुझे आप पर और भगवान पर पूरा भरोसा है पिताजी, मुझे कुछ नहीं होगा। बस एक विश्वास के साथ मैं सीतापुर जाना चाहती हूँ। ऐसे ही अगले दिन ज्योति सीतापुर गांव जाती है और उस गांव के जंगल में जादुई चुकंदर के पेड़ को ढूंढने की कोशिश करती है। उस जंगल में सारे पेड़ विशाल होते हैं और उनके ऊपर जो चुकंदर के फल लगे होते हैं सारे बड़े-बड़े होते हैं, जिसे देखकर ज्योति असमंजस में आ जाती है कि कौन सा जादुई चुकंदर का फल है। ज्योति थक हार कर एक जगह पर बैठ जाती है। तभी उसे बहुत जोर से प्यास लगती है और अपने पास रखी पानी की बोतल का ढक्कन खोलकर वह पानी पीने जा ही रही होती है कि तभी एक पेड़ से आवाज आती है।
मुझे बहुत जोर से प्यास लगी है, क्या तुम मुझे अपना पानी पिला सकती हो?
कौन हो? किसे पानी पीना है? मेरे सामने आओ।
मैं एक जादुई पेड़ हूं और मुझे पानी पीना है।
ज्योति बिना सोचे समझे उस पेड़ को अपना सारा पानी पिला देती है। थोड़ी देर बाद ज्योति का गला सूखने लगता है। तभी उस पेड़ से एक चुकंदर अपने आप टूटकर नीचे गिरता है और वह चुकंदर अपने आप ज्योति के पास आता है और उससे कहता है,
बताओ, तुम यहाँ किस मकसद से आई हो? वैसे मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ। तुम्हारे पास जितना पानी था तुमने मुझे पिला दिया, अब खुद प्यासी रह गई। बताओ तुम क्या चाहती हो?
ज्योति चुकंदर को अपनी सारी बात बताती है। तभी वह जादुई चुकंदर ज्योति से कहता है,
तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। मैं तुम्हें सात जादुई चुकंदर दूंगा। तुम चुकंदर को अपने पिता को खिला देना। धीरे धीरे तुम्हारे पिता की तबीयत ठीक हो जाएगी। और हाँ, जादुई चुकंदर की मदद से तुम्हारे घर की आर्थिक स्थिति भी ठीक हो जाएगी। तुम्हें अब किसी भी चीज की कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है।
ज्योति जादुई चुकंदर का शुक्रिया अदा करती है। जादुई चुकंदर ज्योति को सात चुकंदर दे देता है। ज्योति वे चुकंदर लेकर घर आ जाती है और अपने पिता को सारी बात बताती है।
आखिरकार तू अपने पिता के लिए ज़िंदगी और मौत से लड़के बाहर आ गई। अगर तेरे जैसे बच्चे हर किसी के घर में हों तो उनके माता पिता को कभी कुछ होगा ही नहीं।
पिताजी, क्या सिर्फ माँ बाप का ही फर्ज होता है बच्चों का ध्यान रखना? अरे हम बच्चों का भी तो फर्ज बनता है ना कि हमारे होते हुए हमारे माँ बाप को किसी भी चीज़ की कोई परेशानी ना हो। अब ये चुकंदर खाने के बाद आप एकदम ठीक हो जाएंगे। ज्योति अपने पिता को वह जादुई चुकंदर खिला देती है। पहली बार में ही ज्योति के पिता की तबीयत में सुधार हो जाता है। ऐसा लगातार वह सात दिन तक करती है। ज्योति के पिताजी अब पूरी तरह से ठीक हो चुके थे। जादुई चुकंदर की मदद से दोनों अपनी थोड़ी बहुत इच्छाओं को पूरा कर लेते हैं, जिनसे उनकी आर्थिक हालत पहले से बहुत ठीक हो जाती है और इस तरह से ज्योति और उसके पिता अपने जीवन में हंसी खुशी आगे बढ़ते हैं।
अंकित ने गुस्से में थाली को आगे की तरफ सरका दिया और अपनी माँ से कहा,
मैं नहीं खाऊंगा ये कद्दू की सब्जी, मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। मेरे लिए कोई दूसरी सब्जी बना दो।
सुनो अंकित बेटा, मैं बार बार रसोई में खड़े होकर कुछ नहीं बनाने वाली। तुम्हें यही खाना होगा जो घर के सभी सदस्य खा रहे हैं।
तो ठीक है, मैं भूखा रह लूंगा लेकिन खाना नहीं खाऊंगा। ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? माँ ने जो बना कर दिया चुपचाप खा लो।
पिता के डर से अंकित ने चुपचाप थाली अपनी तरफ सरका ली और खाना खाने लगा। उसे इस तरह करता देख उसके दादा दादी हंसने लगे और उसकी बहन उसे चिढ़ाने लगी। अंकित के पिता सुनील एक छोटी सी नौकरी करते थे और कम पैसों में प्रभा पूरी तरह घर को चलाने की कोशिश करती थी। भरा पूरा परिवार था, उसमें महीने में एक दो मेहमान आ जाते थे। प्रभा अगर दो पैसे बचाने की सोचती भी तो वो भी खर्च हो जाते हैं। इसीलिए वो बाजार से सस्ती सब्जियां खरीद कर लाती और हर बार उसे कद्दू सबसे सस्ता लगता है, इसीलिए एक बड़ा सा कद्दू उठा लाती। वैसे तो घर में कद्दू किसी को भी पसंद नहीं था, लेकिन घर की हालत को देखकर और प्रभा की मेहनत को देखकर कोई कुछ नहीं बोलता था। पर पिछले कई बारी से अंकित हमेशा कद्दू की सब्जी बनने पर घर में कलेश करने लगा था। खाना खाकर सब सोने के लिए चले जाते हैं। अंकित बहुत देर तक पढ़ता रहता है और उसके बाद उसे भी नींद आ जाती है। सपने में वो देखता है उसे एक बहुत बड़ा कद्दू बुला रहा है।
तुम कद्दू होकर बोल रहे हो? चले जाओ यहाँ से, मुझे कद्दू बिल्कुल भी पसंद नहीं है। क्यों पसंद नहीं है? देखो तो मैं कितना मोटा ताजा हूँ, मेरे से बनाई गई सब्जी कितनी स्वादिष्ट होती है। यहाँ तक कि मेरे से बनाई गई मिठाई को सभी लोग बड़े चाव से खाते हैं। फिर तुम्हें कद्दू क्यों पसंद नहीं है? करते होंगे तुम्हें सब लोग पसंद, लेकिन मुझे कद्दू पसंद नहीं है तो बस नहीं है। तुम्हारी बनाई हुई सब्जी मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती और मुझे समझ में नहीं आता तुम में कौन सी खूबी है जिसका बखान तुम मेरे सामने कर रहे हो। लगता है मेरी माँ को भी तुम में खूबियां नजर आती हैं, तभी हर बारी एक बड़ा कद्दू उठा लाती है।
ये सुनकर जादुई कद्दू अंकित के सामने बैठ जाता है और बहुत देर तक इधर उधर देखता रहता है।
अब इधर उधर क्या देख रहे हो? मैंने कहा ना तुम यहाँ से चले जाओ और तुम मेरे पास क्या कर रहे हो? तुम्हें तो किसी सब्जी वाले के पास होना चाहिए या किसी खेत में। सोचो अगर मैं कुछ ऐसा कर दूं कि तुम्हारी मनपसंद चीज तुम्हें दूं तो क्या तुम मुझे पसंद करने लगोगे? तुम मुझे बेवकूफ समझ रहे हो। तुम्हें पता है इस साल मैं दसवीं क्लास में हूँ और मेरे से इंटेलिजेंट बच्चा क्लास में कोई भी नहीं है। तुम सोच रहे हो कि मैं तुम जैसे एक मोटे कद्दू के बहकावे में आ जाऊंगा? पहले तो तुम मुझे बार बार ये मोटा मोटा बोलना छोड़ दो। ये भी मेरी एक खूबी है। मैं इतना मोटा और इतना बड़ा होता हूँ कि लोग एक ही बारी में मुझे ले जाते हैं और फिर कई दिन तक सब्जी बनाते हैं। मेरी सब्जी हर जगह बनती है, पूजा में भी और शादियों में भी। जिस तरह तुम्हें तुम्हारी खूबी पता है कि तुम इंटेलिजेंट हो, इसी तरह मुझे भी मेरी खूबी पता है। मैंने बस तुमसे पूछा है कि अगर मैं तुम्हारे लिए कुछ अच्छा करूं तो क्या तुम मुझे पसंद करने लगोगे? अच्छा, एक सब्जी क्या कर सकती है, बताओ मुझे जरा। मैं एक जादुई कद्दू हूं। मैं तुम्हारे इस घर को महल बना सकता हूँ। तुम्हारे पास में बढ़िया बढ़िया गाड़ियां हो सकती हैं। तुम्हारे घर में हीरे चांदी सोना सब हो सकता है। यहाँ तक कि तुम्हें मैं राजा बना सकता हूँ।
जादुई कद्दू की बात सुनकर अंकित हंसने लगता है।
अब तुम हंस क्यों रहे हो? क्या तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं है? अगर तुम्हें इतना ही जादू आता है तो तुम ऐसा कमाल क्यों नहीं कर लेते कि तुम दिखने में सुंदर लगो, तुम पतले हो जाओ और तुम्हारी बनाई हुई सब्जी मुझे पसंद आ जाए। तुम्हारे कहने से मैं अपना रंग रूप नहीं बदल सकता। मैं कद्दू हूं और मुझे कद्दू ही रहना पसंद है और इसी तरह मोटा ताजा भी। हाँ, अगर तुम कहते हो कि तुम्हें मेरी बनाई हुई सब्जी पसंद आ जाए तो ये लो,
तभी अंकित देखता है कि वहां पर बहुत सुंदर तरीके से बनी हुई कद्दू की सब्जी पूरी रखी हुई है।
खाकर देखो और बताओ क्या ये सब्जी अच्छी नहीं है? ना बाबा ना, मेरा तो पेट भरा हुआ है, मैं और खाना नहीं खा सकता। अब तुम बहाना बना रहे हो, मैं अभी तुम्हारा पेट खाली कर देता हूँ और फिर तुम मुझे ये सब्जी खाकर बताओ।
तभी अंकित को अपना पेट हल्का लगने लगता है। वो जादुई कद्दू के कहने पर सब्जी पूरी खाता है और फिर खाता ही चला जाता है। उसने आज से पहले इतनी स्वादिष्ट कद्दू की सब्जी नहीं खाई थी।
अब क्या कहते हो? अब तो तुमने सारी सब्जी भी खा ली है। सचमुच ये तो बड़ी ही हैरानी की बात है, मैंने कद्दू की सब्जी खाई है, पर कुछ भी कहो ये बहुत ही मजेदार बनी थी। देखो अब सुबह होने वाली है, पूरी रात तुमने बातों में ही निकाल दी, मैं तुम्हें और जादू दिखा ही नहीं पाया। जल्दी तुमसे फिर मिलने के लिए आऊंगा।
ये कहकर जादुई कद्दू वहां से गायब हो जाता है। अंकित की आंख खुलती है तो वो इधर उधर देखता है। फिर वो समझ जाता है कि वो तो कोई सपना देख रहा था, कोई जादुई कद्दू वहां पर नहीं थी। सुबह दोनों भाई बहन स्कूल चले जाते हैं। सुनील अपनी ड्यूटी पर चला जाता है। प्रभा अपने सास ससुर के साथ में बैठकर चाय पी रही थी कि तभी उसकी सास बोलती है।
अरे प्रभा, मैं तो तुझे बताना ही भूल गई। आज कुसुम आ रही है अपने बच्चों के साथ, घर में बढ़िया सा खाना बना लेना। इतनी बड़ी बात आप भूल गई। अब दीदी के आने तक मैं सारे घर का काम कैसे खत्म करूँगी? और फिर बाजार जाकर सब्जी भी तो लानी है। अरे परेशान मत हो, वो सुबह नहीं आ रही है, शाम को आ रही है। तब तक बच्चे भी आ जाएंगे, घर का काम भी कर लेगी और मैं हूं ना तेरी मदद करने के लिए। प्रभा जल्दी से चाय खत्म करके घर के कामों में लग जाती है। दोपहर को दोनों बच्चे स्कूल से आ जाते हैं तो प्रभा अंकित से कहती है कि बाजार से एक बड़ा सा कद्दू खरीद कर ले आओ।
पर माँ, कल ही तो तुम रात को कद्दू की सब्जी खाई है, अब क्यों?
तुम्हें पता है ना तुम्हारी बुआ आ रही है, वो भी अपने बच्चों के साथ में। इतने सारे लोगों के लिए मैं पनीर की सब्जी नहीं बना सकती और बाकी सब्जियों के दाम पता है ना तुम्हें। जितना कहती हूँ उतना सुनो अंकित। अंकित गुस्से में अपना बैग फेंक देता है और पैसे लेकर कद्दू खरीदने चला जाता है। उसे मंडी में एक अच्छा बड़ा कद्दू दिखाई देता है। वो उस कद्दू को देखकर सपने में आए हुए कद्दू के बारे में सोचने लगता है। वो हूबहू वैसा ही दिखाई दे रहा था। अंकित उसे खरीद लेता है और अपने सर पर रखकर घर की तरफ आते हुए सोचने लगता है।
कल रात को माँ ने कद्दू की सब्जी बनाई, सपने में कद्दू की सब्जी खाई और अब फिर कद्दू की सब्जी खानी है। हे भगवान, ऐसा क्यों नहीं होता कि घर में दो चार किलो पनीर फ्रिज में रखा हो। कितने दिन हो गए मटर पनीर नहीं खाया, शाही पनीर नहीं खाया, कढ़ाई पनीर नहीं खाया। और तो और रोज इतना दूर पैदल चलकर जाना होता है, एक स्कूटी भी बाबा ने नहीं दिलाई। काश सब कुछ हो जाता, पर नहीं जी, घर में तो कद्दू महाराज ही जाएंगे।
वो घर के अंदर जैसे ही घुसता है तो देखता है बुआ अपने बच्चों के साथ खड़ी हैं और सारा परिवार भी हैरानी से फ्रिज के पास खड़ा है और उसके आंगन में एक स्कूटी खड़ी है।
बुआ, तुमने स्कूटी खरीद ली?
अरे तुम कौन सी स्कूटी की बात कर रहे हो? हम तो यहाँ पर फ्रिज को देखकर ही परेशान हैं। अंकित जब फ्रिज के अंदर देखता है तो वो भी हैरान हो जाता है। उसमें काफी सारा पनीर रखा हुआ था। मटर पनीर, कढ़ाई पनीर और शाही पनीर की सब्जियां बनी रखी थी। वो कभी फ्रिज को देख रहा था तो कभी उस कद्दू को देख रहा था जिसे उसने अभी अभी मेज पर रखा था। आखिर ये सारी सब्जियां हमारे फ्रिज में कहाँ से आईं और इतना सारा पनीर? मैंने तो पनीर पिछले छह महीने से खरीदा ही नहीं है। आखिर ये चमत्कार हमारे साथ ही क्यों? अंकित को सारा माजरा समझ में आ जाता है। वो अपनी माँ को अंदर कमरे में ले जाता है और उन्हें बताता है कि उसे रात को एक जादुई कद्दू का सपना आया था और बाजार से वो वैसा ही कद्दू खरीद कर लाया है और रास्ते भर वो इन्हीं चीजों के बारे में सोच रहा था। अरे पागल हो गए हो क्या? भला ऐसा कभी होता है?
ये तो मुझे पता नहीं होता है या नहीं होता है, लेकिन अभी अभी जो कुछ हुआ है वो इस जादुई कद्दू की वजह से हुआ है। रुको, मैं अभी उसे लेकर आता हूँ और उससे कुछ और मांग कर देखता हूँ।
अंकित भागकर बाहर जाता है और कद्दू उठाकर अंदर ले जाता है।
और कद्दू से कहता है,
आज माँ को खाना ना बनाना पड़े, सब कुछ तैयार कर दो। बढ़िया बढ़िया टेस्टी खाना, खीर, पूरी हलवा, आइसक्रीम।
इधर अंकित कुछ बोलता है, उधर उसकी बुआ शोर मचाने लगती हैं कि रसोई में खीर, हलवा, पूरी, आइसक्रीम पता नहीं कहाँ से आ गए हैं। हाँ, इसका मतलब तुम सच में कोई जादुई कद्दू उठाकर लाए हो। तभी सुनील भी घर आ जाता है। वो भी सारी चीजों को हैरानी से देख रहा था। प्रभा उसे भी कमरे में लेकर आती है और जादुई कद्दू की सारी बात बता देती है। ये सुनकर उसका पति खुश हो जाता है। फिर वो अंकित को बुलाकर जादुई कद्दू से अपने लिए सुंदर सा घर मांगता है और देखते ही देखते उनका घर एक बड़े से घर में बदल जाता है। ये देखकर बुआ बहुत हैरान हो जाती है और इस तरह अचानक जादू से सब कुछ होने की बात को बोलती है। ये सब इस जादुई कद्दू की वजह से हो रहा है जिसे अंकित लेकर आया है और ये अंकित की ही बात मानता है। ये लो, जिस लड़के को कद्दू की सब्जी ही पसंद नहीं थी उसे जादुई कद्दू मिल गया है। सुनो अंकित, इससे कहकर मुझे भी अमीर बना दो। अंकित ऐसा ही करता है। तभी वहां पर बहुत सारा पैसा आ जाता है। वो अपनी बुआ को दे देता है, वो भी खुश हो जाती हैं और फिर सारा परिवार वो खाना खाता है जो जादुई कद्दू की वजह से वहां पर आया था। अगले दिन सुबह बहुत सारा पैसा लेकर बुआ अपने घर चली जाती हैं और अंकित जादुई कद्दू से कहकर बहुत सारी चीज मांगता है। अब वो गरीब नहीं थे, अमीर हो चुके थे और उनके पास हर तरह का सामान था। यहाँ तक कि उसके बाबा ने अपना एक बड़ा सा डिपार्टमेंटल स्टोर खोल लिया। अब सबकी लाइफ बड़ी ही हैप्पी हैप्पी हो गई थी कि तभी एक रात फिर अंकित को सपना आता है।
अब बताओ, अब तुम्हें मैं पसंद हूं या नहीं? तुम मेरी सबसे फेवरेट सब्जी बन गए हो। तुम्हें पता है, अब मैं कद्दू की सब्जी भी बड़े खुश होकर खाता हूँ और उसका स्वाद बिल्कुल वैसा ही होता है जैसे मैंने उस दिन सपने में खाया था। तो फिर ठीक है, अब मैं किसी और तुम्हारे जैसे अंकित को ढूंढता हूँ जिसे कद्दू की सब्जी पसंद ना हो। तुम एंजॉय करो और ये जो कुछ भी मैंने तुम्हें दिया है ये तुम्हारे पास हमेशा रहेगा और तुम्हारे बाबा का काम भी बहुत अच्छा चलेगा। मैं तुम्हें बहुत मिस करूंगा जादुई कद्दू। मैं भी तुम्हें बहुत मिस करूंगा। चलो फिर मिलता हूँ।
ये कहकर जादुई कद्दू चला जाता है। अंकित उठकर बाहर आता है तो देखता है वहां पर जादुई कद्दू नहीं था और उसके बाद अंकित और उसका परिवार सब बहुत खुश रहते हैं।